नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोशन है और आज हम लोग all in one chutney की रेसिपी बनाने वाले हैं, जिसे आप Momos के साथ, चाइनीज़ फूड में या schezwan chutney के तौर पे या पराठों के साथ किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं ये chutney. तो सबसे पहले कढ़ाई में हम 500 सौ एम एल पानी लेंगे। इसमें मैं 50 ग्राम काश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रहा हूँ। मैंने इसके बीज नहीं निकाले हैं, आप चाहें तो इसके बीज निकाल के भी ऐड कर सकते हैं। दो टमाटर लेंगे जिनके मैंने चार साइड में चार कट्स लगा दिए हैं। अब ढक्कन लगा के हम इसे सात से आठ मिनट के लिए बॉईल करेंगे। फिर हम इसका ढक्कन हटा देंगे और ये अच्छे से बॉईल हो चुकी है। अब टमाटर के जो छिलके हैं उन्हें हम निकाल लेंगे क्योंकि ये इजीली निकल जाएंगे। अब इन्हें हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे और मिक्सर जार में इसका एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। और ये देखिए इसका कलर कितना बेहतरीन आया है काश्मीरी लाल मिर्च की वजह से। मैंने कोई फूड कलर ऐड नहीं किया इसमें। तो चलिए आगे की प्रोसेस के ऊपर बढ़ते हैं। ये दो पूरी अक्खी कलियां थी लहसुन की जिसे मैंने छील लिया है, इसे हम चॉपर में डाल देंगे। दो इंच अदरक है ये, इसे भी हम चॉपर में डाल देंगे। अगर आपके पास ये चॉपर नहीं है तो आप इसे नॉर्मली चॉप करके भी डाल सकते हैं, इससे थोड़ा काम आसान हो जाता है। ये देखिए अच्छे से चॉप हो चुका है। अब कढ़ाई में लगभग मैंने 75 एम एल ऑयल लिया है। अगर आपको इसको ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रखना है तो ऑयल थोड़ा ज़्यादा डालना होगा। अब ये चॉप की हुई अदरक और लहसुन डाल देंगे, एक मिनट तक इन्हें भूनना है। फिर इसमें हम ये पेस्ट डाल देंगे जो हमने बनाया था, थोड़ा इसमें पानी ऐड कर देंगे और इन्हें थोड़ा सा दो मिनट के लिए पकाएंगे। फिर इसमें हम एक चम्मच विनेगर डालेंगे, दो चम्मच सोया सॉस डालना है आपको। अब एक से डेढ़ चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च स्पाइसी नहीं होती है तो हमें थोड़ा इसे स्पाइसी ही बनाना है। स्वाद अनुसार नमक अब इसमें ऐड करेंगे, एक चम्मच आपको चीनी ऐड करनी है और इसे थोड़ा आपको मिला लेना है। अब लगभग मैंने 600 सौ एम एल के लगभग पानी ऐड किया है। ढक के आपको पाँच मिनट पकाना है। पाँच मिनट के बाद अब हम इसे थोड़ा थिक करेंगे। तो थिक करने के लिए दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है मैंने, इसमें पानी ऐड करना है और इसका एक घोल जैसा बना लेना है। अब इस सॉस में हम धीरे-धीरे ऐड करेंगे इसे, chutney में, सॉरी सॉस नहीं है chutney है, और इसे मिलाते हुए पाँच मिनट तक और पकाएंगे। और लीजिए तैयार है हमारी chutney. अभी जैसी जैसी ठंडी होगी वैसे वैसे ये और थिक हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। आप इसे पराठों के साथ, Momos के साथ, schezwan chutney के तौर पे यूज़ कर सकते हैं या चाइनीज़ खानों में यूज़ कर सकते हैं और इसे आप लगभग बीस दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो एक नए रेसिपी के साथ।